नमास्कार दोस्तो आपके अपने डेली जी के किसी चलमा आपका स्वाकत है दोस्तो वीडियो पूरा देखना वीडियो को कट मत करना क्योंकि दोस्तो सभी सवाल इंटरस्टिंग सवाल है इन सब इस वालों को देखने में आपको बड़ा मज़ाएगा तो चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं पहला स्वाल है IPL के टिकेट का पेशा किसके पास जाता है सई जवाब है IPL के टिकेट का पेशा किसके खेलने वाली दोनों टीम और IPL और्गनाइजर यानि BCCI के पास जाता है दूसरा स्वाल है ऐसी कौन सी चीज है जिसकी जरूरत सर्दियों में ज़्यादा है लेकिन वो गर्मी में अधिक मिलती है सई जवाब है धूप तीसरा स्वाल है सूर्य और प्रत्वी के बीच अधितम दूरी कब होती है सई जवाब है चार जुलाई को चोथा स्वाल है एक बिल्ली के तीन बच्चे थे जिनके नाम जनुवरी फरवरी और माई था मा का नाम क्या था सई जवाब है क्या ही मा का नाम है पांचवा स्वाल है ऐसा कौन सा पेड़ है जिस पर हम कभी चड़ नहीं सकते सई जवाब है के ले का पेड़ चक्ता स्वाल है अगर आपका डॉक्टर आपसे कहता है यह गोलिया हर आदे गंठे में खानी है तो गोलिया कब तक खतम हो जाएगी सई जवाब है आदे गंठे में साथ वाब स्वाल है वह कौन सा जानवर है जो कभी पानी नहीं पीता सई जवाब है चूहा कंगारू आठ वाब स्वाल है किरकेटर्स क्यों लगते हैं चेहरे पर सपेद क्रीम सई जवाब है किरकेट खिलाडी धूप में मेच खेलते हैं कुछ देश में सूरज की क्रीने डारेक्ट चेहरे पर पड़ती है खिलाडी जो सपेद क्रीम चेहरे पर लगते हैं वो जिंक ओक्साइड होती है जो एक तरे की फिजिकल सन इस्क्रिन है ये क्रीम रिफलेक्टर का काम करती है और तवचा को सूरज की क्रीनों के असर और नुक्सान से बचाती है हमारा दस्वासवाल है लड़का रोज लड़की का पीच्छा करता है लेकिन कमेंट छेड़कानी नहीं करता ये कौन सा ओफेंस है सही जोब है यह स्टोकिंग ओफेंस यानि पीचा करना निगरानी रखना फॉलो करना में आएगा इसे के तहित केस भी दर्ज होगा सोसल मीडिया पर और ये लाइफ में स्टोकिंग केस हैरेस्मेंट से ही जुड़े है आपने दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में झाल